नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। आज के इस वीडियो में मैं हिंदी के एक फिल्म को एग्जाम्पल के रूप में हम लेना चाहेंगे और उसके कुछ बारीकियों को आपके सामने प्रस्तुत करेंगे, जिससे आप अपने फिल्म को बनाते समय उसका ध्यान अगर रखेंगे तो डेफिनेटली वो फिल्म अच्छी बनेगी। वो फिल्म है, आज का जो मैं फिल्म ले रहा हूँ वो फिल्म है इंग्लिश विंग्लिश। मेरे ख्याल से इस फिल्म को आप सबने देखा होगा और इसमें श्रीदेवी जी का बेहतरीन परफॉर्मेंस भी देखा होगा। चलिए एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं इसमें एक एडिटिंग का एग्जाम्पल। देखिए, इसमें जो नायिका है यानी श्रीदेवी जिस रोल को कर रही हैं उसका नाम है शशि और वो हाउसवाइफ है, उसे इंग्लिश बोलना नहीं आता अच्छी तरह से, वो हिंदी अच्छी जानती है और उसके अंदर बाकी बहुत सारे क्वालिटीज़ है, जैसे वो बहुत अच्छा लड्डू बनाती है और लड्डू बना करके वो घर से बना करके दूसरे जगह सप्लाई करती है, देती है। तो इस तरह का उसका कैरेक्टर है, वो बहुत खुश रहती है। बस उसे कोई इंग्लिश के नाम पर कोई अगर दबा देता है या कुछ बोल देता है तब उसे दुख होता है, अदरवाइज़ वो बहुत अच्छी है, बहुत खुश है, उसका एक अच्छा सा परिवार है और वो अपने उस परिवार में बहुत ही सुखी है। इस फिल्म में एक सीन है जिसमें वो लड्डू बनाती है और उसे घर घर में डिलीवर करने जाना होता है उसे। तो ये सीन को कितने अच्छे ढंग से एडिटिंग किया गया है ये मैं बताऊंगा। इसमें क्या करती है लड़की, पहले अपने हस्बैंड से, यानी जो नायिका है वो अपने हस्बैंड से पूछती है कि आज गाड़ी चाहिए, हमें कई जगह पर डिस्ट्रीब्यूट करना है या डिलीवर करना है। तो उसके हस्बैंड बोलते हैं नहीं आज नहीं दे पाऊँगा, आज मुझे मीटिंग में जाना है, कहीं पर जाना है। और बीच-बीच में किसी और से भी बातें होती है, जहाँ पर लड्डू डिलीवर करती है वहाँ पर भी कुछ बातें होती हैं। और ये सारी चीज़ें अगर दिखाना होता वन बाई वन कट करके तो ये लेंथ ज़्यादा हो जाता, लेकिन इन्हें दिखाना है, यानी डायरेक्टर को दिखाना है कि भाई लड्डू का डिस्ट्रीब्यूशन बहुत कम समय में हमको दिखाना है कि वो घर-घर में जा कर के वो दे रही है, डिलीवर कर रही है और लोगों को उसका लड्डू बहुत पसंद भी आ रहा है। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया है, जे कट और एल कट का सहारा लिया है, यानी एडिटिंग में एल कट और जे कट एक साथ किया गया है हर एक शॉट में। यानी ऑडियो को पहले छोड़ दिया है, वीडियो उसके बाद का वीडियो चलना स्टार्ट हो गया, जब तक से उसका वीडियो चल रहा है तब तक से आगे का ऑडियो स्टार्ट हो गया है। यानी ऑडियो वीडियो को जे कट और एल कट, हमारा एक वीडियो है जिसमें जे कट और एल कट के बारे में पूरी तरह से बताया गया है, उसमें दिया गया है। इसमें भी आपको एक साथ तो मैं नहीं, नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि हो सकता है कॉपीराइट आ जाए, तो हम टुकड़े में दिखाएंगे। आप इस सीन को इस फिल्म में फिर से देख सकते हैं, पूरा का पूरा जो सीक्वेंस है इस लड्डू डिस्ट्रीब्यूट करने का, लड्डू डिलीवर करने का, तो आपको जे कट और एल कट का बेस्ट एग्जाम्पल मिलेंगे और आपको लगेगा कि कैसे किसी जो सीन को बड़ा हो जाता है, जो आपको कई बार क्या होता है बोरिंग लगने लगता है, उसको जे कट और एल कट से कैसे छोटा किया जाता है और कैसे आपको टाइट एडिटिंग मिलती है। देखिए ना।
हेलो सतीश, गाड़ी फ्री है क्या? डिलीवरी करनी है, आज बहुत सारे ऑर्डर्स हैं।
डिलीवरी के लिए तुम क्यों जा रही हो? रामू को भेजो ना। गाड़ी मुझे चाहिए, मीटिंग के लिए बाहर जाना है।
मेरे ख्याल से आपको जे कट और एल कट समझ में भी आ गया और समझ में आ गया कि किस तरह से आप अपने फिल्म में इसका यूज़ करेंगे। इसी फिल्म से एक दूसरा सीन भी मैं लेना चाहूँगा जिसमें किसी डायलॉग को पावरफुल बनाने के लिए फोकस शिफ्टिंग का यूज़ किया गया है। ये फोकस शिफ्टिंग क्या है? यानी एक जगह से फोकस को शिफ्ट करके दूसरे जगह लाना। यानी अभी जैसे मेरे पास, मेरे ऊपर फोकस में है, लेकिन पीछे अगर कोई और आदमी रहता और वो भी मेरे साथ डायलॉग कर रहा होता, मैं ऐसे करके देख करके उससे डायलॉग में बात कर रहा हूँ या एक अच्छा डायलॉग दे रहा हूँ, तो जिस समय मैं डायलॉग बोल रहा हूँ उस समय मेरे पर फोकस है, जिस समय वो डायलॉग बोल रहा है उस पर फोकस है। तो ये शिफ्टिंग कभी-कभी अच्छा लगता है। यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ कि कई बार क्या होता है, जानबूझ के फोकस को डिफोकस शिफ्ट नहीं किया जाता है स्टार्टिंग में, क्योंकि वहाँ देखा जाता है डायरेक्टर ये देखता है कि किसका डायलॉग ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उस पर अगर फोकस है और दूसरा आदमी अभी बोल भी रहा है लेकिन उसका फिर डायलॉग आने वाला है, तो उस पर ही फोकस को कंटिन्यू करते हैं। फिर जब इसका कोई रिएक्शन देना होता है तब फोकस को फिर से शिफ्ट किया जाता है। ये छोटा सा पॉइंट देखिए, छोटा सा पार्ट देखिए, आपको समझ में आ जाएगा।
कहाँ गए थे?
अब पढ़ने।
किसके साथ?
रूपल के साथ।
घर में नहीं पढ़ सकते?
अब
इसको मैं दो भाग में इसलिए बांट के दिखा रहा हूँ ताकि एक साथ देने पर कॉपीराइट ना आए और आपको समझ में आ जाए।
तुम पढ़ाओगी मुझे इंग्लिश लिटरेचर?
इस डायलॉग के अंतर्गत डायलॉग को पावरफुल बनाने के लिए फोकस शिफ्टिंग किया गया है। चलिए एक और उदाहरण इसी फिल्म से हम लेते हैं जिसमें एक गंभीर विषय है, गंभीर सीन है, जिसमें एक हस्बैंड वाइफ अपने बेडरूम में बातें कर रहे हैं। उससे पहले की घटना मैं बता दूं, जो शशि है यानी श्रीदेवी, वो पीटीएम में जाती है अपनी बेटी के साथ, यानी पेरेंट्स टीचर मीटिंग में। वहाँ पर इंग्लिश अच्छा न बोल पाने की वजह से या नहीं आने की वजह से उसकी बेटी उसे भला बुरा बोल देती है और इससे वो बहुत आहत होती है और अब बात कर रही है। यहाँ पर क्या है, आप देखेंगे कि वो बात करते हुए श्रीदेवी सबसे पहला सीन में, पहले शॉट में, इस सीन के एक शॉट में वो साड़ी को फोल्ड कर रही है, अपना साड़ी फोल्ड कर रही है। तो लोगों को लगेगा भाई वो अपना काम कर रही है, घर का काम है, वो साड़ी को फोल्ड करके बात कर रही है। फिर दूसरे शॉट में आप फिर देखेंगे कि वो हस्बैंड का बेल्ट को भी मोड़ करके रख रही है। यानी इससे दो चीज़ें पता चल जाता है, यानी घर का पूरा काम, यानी उसका अपना खुद का काम और पति का काम, सब काम उसी को करना होता है, यानी हर चीज़ सहेज के रखना, घर को मैनेज करना, ये दोनों शॉर्ट्स में आपको समझ में आ जाता है।
क्यों की मुझसे शादी?
क्या करे यार, देखते ही फंस गया। पानी नहीं है शशि।
किसी मॉडर्न लड़की से शादी क्यों नहीं की?
अब इतना सोचा होता तो शादी क्यों करता।
जोक है यार शशि, कम ऑन। क्या हो गया तुमको?
और उनका जो बॉडी लैंग्वेज होता है इसमें पता चलता है कि जो हस्बैंड है वो अच्छा है, लेकिन वो दबा कर रखता है, और जो वाइफ है ऐसा नहीं कि दब्बू है या डरपोक है या उसको कुछ नहीं आता है, सब कुछ आता है, लेकिन वो मजबूर है, ये भी पता चल जाता है। और वहाँ पर एक बेहतरीन डायलॉग से इस जो प्रॉपर्टी का खेल है, यानी प्रॉप्स को लेकर के जो खेल रही है एक्टिंग के साथ, वो बहुत बढ़िया कर दी। जिस समय वो हस्बैंड बोलते हैं कि अरे वो बच्ची है भाई, उसने बोल दिया, तो उसका लास्ट में एक आंसर होता है, और तुम,
कम ऑन शशि, बच्ची है सपना।
और तुम?
और तुम का मतलब यहाँ पर ये हो गया कि तुम तो बच्चे नहीं हो, तुम कैसे ऐसा कर सकते हो, यानी मेरी इंग्लिश की जो तौहीन करते हो, ना आने का, जो मेरी इंग्लिश बोलने का जो भी मजाक उड़ाया जाता है उसमें तुम भी शामिल हो, तो और तुम, यहीं पर ये सीन ख़त्म होता है। तो लोगों को एक अच्छा मैसेज जाता है कि बहुत ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है। कई बार क्या होता है, मैंने दूसरे वीडियोज़ में भी बताया कि आपको पूरा का पूरा डायलॉग लिखने की ज़रूरत नहीं है, कहीं पर बहुत छोटे वर्ड्स के ज़रिए भी आप पूरा का पूरा सेंटेंस बता जाते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों चीज़ें आपको सीखने की है कि कैसे प्रॉप्स के ज़रिए आप कैरेक्टराइजेशन को निखार कर लाते हैं और कैसे डायलॉग लिखते समय छोटे डायलॉग का यूज़ करके भी आप बेहतरीन मैसेज देते हैं। मुझे लगा कि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा। देखिए, इस तरह का जो चीज़ें हैं आपको सीखने को मिलेगा हमारे फाइव डेज़ का वर्कशॉप में। हम डिटेल में पूरा का पूरा दिन आप लोगों के साथ बैठते हैं, स्क्रीन राइटिंग के लिए, डायरेक्शन को समझाने के लिए, एडिटिंग के लिए, सिनेमाटोग्राफी के लिए, और फिल्म को कंप्लीट बना करके उसको कैसे सेल किया जाता है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ये सारी चीज़ें पाँच दिन में आपके सामने हम जैसे पूरी फिल्म की शूटिंग होती है उस तरह से हम लोग करते हैं। आप मेरे ख्याल से वीडियो में देख भी रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें हम लोग बनाते हैं आपके साथ मिल करके, ताकि पाँच दिन जो आप टाइम देते हैं आप छोटी से छोटी बारीकियों को भी सीखने में मदद मैं करता हूं और आप लोगों से भी मैं सीखता हूं, और आपका एक ग्रुप बन जाता है। यानी देश के कोने-कोने से जब उस वर्कशॉप में जो लोग आते हैं वो एक ग्रुप बना लेते हैं, और मेरा मैक्सिमम जितने भी ग्रुप हैं वो मिल करके कोई ना कोई मूवी बना रहे हैं, कोई ना कोई वेब सीरीज़ बना रहे हैं, कुछ ना कुछ कर रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं। तो इस बार आप भी आइए ना हमारे साथ, मुझे अच्छा लगेगा। और इस वर्कशॉप में जो नेक्स्ट हमारा वर्कशॉप हो रहा है फाइव डेज़ का एडवांस filmmaking का, उसमें कुछ नई चीज़ों को लेकर के मैं जैसे आज मैं बता रहा हूँ इस तरह का नई चीज़ों को लेकर मैं आ रहा हूँ। और हाँ, जो दर्शक हैं उनसे मैं अनुरोध करूँगा कि वो भी अच्छी अच्छी फिल्मों के बारे में मुझे बताएँ अपने कमेंट बॉक्स में। एक तो आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि एक नया प्रयोग मैंने करने की कोशिश किया। और दूसरा चीज़ ये बताएं कि आपको किस फिल्म के किस सीन के बारे में आपको जानना है, तो उसका जो भी प्रॉपर टेक्निकल व्यू है, डायरेक्टर पॉइंट ऑफ व्यू से, स्क्रिप्ट राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से, कैमरामैन के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी डीओपी के पॉइंट ऑफ व्यू से, एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताने की कोशिश करूंगा। और इसमें हम और आप मिल करके कुछ नया चीज़ सीखेंगे। नमस्कार।
IFTA online filmmaking course is very powerful and helpful for all filmmakers. Join it and turn dreams into reality.
IFTA online filmmaking course is very practical and scientifically designed for making professional movies, serials, ad films, documentaries, short films, and all types of commercial audiovisual projects. Join now.